हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेकिए आज चिपका हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपनी चैनल ट्रिकी मैन पर तो गाइस जो बच्चे अपने लिए ओनलाइन स्कोलर्शिप सर्च कर रहे थे उनके लिए बहुत अच्छी अपडेट है गूगल के तरफ से दो नई स्कोलर्शिप लॉंच की गई है एक स्कोलर्शिप पर्टिकुलर्ली गल्स स्टुटेंट के लिए और एक स्कोलर्शिप बोईज और गल्स दोनों के लिए है इन दोनों scholarship में अलग-अलग benefit दिया जा रहे हैं आप लोग को आप तो $3,000 तक के आप लोग financially benefit ले सकते हो इन scholarship से अगर आप अभी college में पढ़ रहे हो तो आपको एक बार जरूर ट्राई करनी चाहिए scholarship यह exclusive scholarship है जिनके लिए limited time dates होती है जिसके लिए आप लोग online apply कर सकते हो इन scholarship के लिए आपको कोई exam या फिर कोई fees नहीं देनी होती जिस्ट आप लोग को application form फिल करना होता है जो कि इस video में आप लोग को detail में बता दूँगा एक एक करके सारी eligibility सारी detail सब कुश में आप लोग को इस video में बता दूँगा आप लोग को इस video अच्छी लगे एक like जरू करना अपनी दोस्तों में इस video को share करना तो इस scholarship की notification आप लोग को google की buildyourfuture.withgoogle.com scholarship website पर मिल जाएगी यहाँ पर आप देखोगे आप लोग को student and travel scholarship प्रएट की जाती है अलग-अलग scholarship होती है country wise जैसे Asia Pacific में यह यानि इंडिया में भी यह scholarship का फायदा ले सकते हैं United States, America, US और अलग-अलग Europe जैसी countries के लिए यहाँ पर scholarship google time to time निकालते रहता है अभी दो scholarship हैं जिसके लिए Indian student apply कर सकते हैं इनकी detail अभी हम लोग देखेंगे उससे पहले एक और update है उन बच्चों के लिए जो अपने लिए इस time पे एक अच्छी company में job secure करना चाहते हैं देखो guys अगर आज के time के हम लोग बात करें तो mass layoff चल रहे हैं बहुत सारे लोग अपनी job already गवा चुके और जिन्होंने नहीं गवाई उनके salary deduct कर ली गई है यानि recession तो चल रहा है बट मैं आप लोग को बता दूँ ऐसा नहीं है कि job market में नहीं है अभी भी job market में हैं बट skillful candidates के लिए ही ये job है market में जिनके पास skill है वही आज के time पे job कर रहे हैं या फिर कर सकती हैं अगर आप लोग भी skillful होना चाहते हूँ तो आप लोग को मैं एक program बताता हूँ i-neuron के 3 affordable job guarantee program लोँचो रखे हैं जो कि आप लोग को job दिलवाने की guarantee देते हैं आपकी job नहीं मिलती तो आपको course की fees refund कर दी जाती है ये बहुत अच्छा feature है उन बच्चों के लिए जो नई skill सीखने के साथ साथ अपने लिए job secure करना चाहते है पहला program है full stack web development job guarantee program 10 plus projects पे आप लोग को काम करने का मौका मिलेगा विश्व मोहन जो की CIO है physics वाला के ex-linkedine रह चुके है Amazon पेपल जिसी कंपनी में काम कर चुके है ऐसे person से आपको सीखने का मौका मिल रहा है इसके अलवा back end development in Java using spring job guarantee program भी launch हो रहा है इन courses का level English में medium रहने वाला है और live classes भी आप लोग को मिलने वाली है full stack data science job guarantee program भी launch हो रहा है ये program हाल फिलाल में आप लोग के लिए launch होने वाले है जिनका access आप लोग ले सकते हो एक चीज में आप लोग को बता दू i-neuron के ये जो courses है इनके each module का अगर आप लोग 40% भी complete कर लेते हो assignment complete कर लेते हो projects complete कर लेते हो तो आपका job guarantee cover हो जाएगा यानि आप लोग को job मिल ही जाएगी इनके program की help से अभी तक ऐसे बहुत सारे student है जिनको अच्छी company जैसे Microsoft, Vipro, Amazon, IBM, Capgemini, Paytm जैसी company में already job लग चुकी है ये आप लोग i-neuron की website पे जाके check out कर सकते हो इनके course के features की बात करें तो बहुत सारे exclusive feature है जिस job guarantee program तो ही instructor-led live classes आपको provide की जाती है 150 hours का content मिलता है almost हरी course में आपको 20 plus hands-on industry real-time projects पे आप लोग को काम करने का मोगा मिलता है assignments, doubt clearing sessions होते हैं quizzes होते हैं प्लस यहाँ पे इनके courses में आप लोग को parallel internship भी offer करवाई जाती है जिससे आप लोग industry experience भी ले पाओगे course को करते करते i-neuron lab access का भी आपको access मिल जाता है प्लस mock interviews भी आपके कराये जाते है unlimited interview opportunities आप लोग प्ले होती हैं इसका link मैं आप लोग को video description box में दे दूँगा वहाँ से आप लोग check out कर लीजिगा इनके नए बैचिस साथ होने वाले है अब बात करते हैं जो बच्चे Google की scholarship लेना चाहते है उनको क्या करना होगा तो जैसे मैंने आप लोग को बताया Google की दो scholarship launch हुई है एक scholarship का नाम है generation Google scholarship जो की अभी हम detail में देखेंगे दूसरी scholarship का नाम है आप है Google conference scholarship तो दोनों scholarship की हम लोग detail eligibility देख लेते हैं पहले हम लोग girl student जिस scholarship के लिए अपलाई कर सकते हैं उसके बार हम बात करते हैं जिसका नाम है generation Google scholarship ये बहुत exclusive scholarship है जो की साल में एक बार ही open होती है इस scholarship के अंडर करीब डाही हजार USG प्रवाइड किये जाते हैं जिसको भी scholarship लगती है यानि आपको financially support किया जाते है इस amount से आप लोग अपनी education complete कर सकते हो tuition fees complete कर सकते हो networking opportunities का फायदा ले सकते हो इतना amount आप लोग को मिलते है 2500 USD को अगर हम लोग इंडिया में convert करते हैं इन INR तो हम लोग amount देख लेते हैं करीब 2,00,00 रुपे की scholarship होती है जो कि आप लोग को मिलती है यानि 2,00,00 रुपे पर्टिकुलर्ली आपके account में send किये जाएंगे अगर आप लोग की scholarship लगती है देख सकते हो application for 2023 आपन ना हो तो जब भी आप ये वीडियो देखते हो तभी की तभी आप लोग apply कर दीजगा अगर आप लोग eligible होतो ये जो scholarship है इसकी अगर हम eligibility की बात करें तो अगर आप लोग second year या फिर third year में पढ़ रहे हैं वो इस time पे और आप girl candidate हो तो आप लोग ये scholarship के लिए apply कर सकते हो आप लोग जो study कर रहे हो वो computer science या फिर computer engineering या फिर dialect technical field में आप लोग degree कर रह हो तो आप apply कर सकते हो जयसेod BC हो गया,Btech हो गया B BJ calendar से तो आप लोग apply कर सकते हो इस scholarship के लिए full time bachelor degree आप लोग कर रहे हो इवन हमारे ही यूटूब चनल पर मैंने SBI की स्कोलर्शिप कुछ दिन पहले डाली थे आप लोग के लिए जिसके लिए almost सभी बच्चे अपलाई कर सकते हैं गल्स एंड बोईज application process की बाप करें तो आप लोग को general background information add करनी होती है एक resume और cv add करना होगा academic transcription add करना होगा और आप लोग को एक short essay questions आप लोग से दो पूछे जाते हैं उनका answer करने होंगे यहां पर essay question आप से ऐसे पूछे जाते हैं कि जैसे आपने कभी कोई complex problem face की है तो उसके ओपर आप लोग detail में बताओ किस तरीके से आपने solve की क्या problem face की क्या experience था बाकि आप लोग को साई detailing की website मिली जाएगी अगर हम बात करें इस scholarship के लिए आपको apply कैसे करना है वहर मैं बता देता हूं उसके बाद मैं second scholarship आप लोग को बता दूँगा तो यहां पर आप लोग को application for 2023 आपन पर क्लिक करना होगा इसका लिंक आप लोग को video description box मिल जाएगा यहां पर आपको एक application लोग ने कभी कोई work experience यानि कि आपको को internship आपने कोई project या फिर कोई extra curriculum activities में participate किया है तो वो detail आप लोग को एड़ करनी है उसका यहां पर application documents में आपको एक resume चीएगा और एक transcript document चीएगा और आप लोग को जो मैंने essay questions बताये थे उनके आप लोग को answer करने होगा और same कर देना तो यह पहली scholarship थी second scholarship के लिए जिसके लिए सभी लोग eligible हैं वो है Google की second scholarship Google conference scholarship यह जो scholarship है वो yearly open रहती है आप कभी भी scholarship के लिए apply कर सकते हो कोई last date नहीं है scholarship की और अगर आप North America से हो Africa से हो या फिर Asia Pacific reasons से हो जिसे इंडिया से हो तो आप लोग Asia Pacific वाली scholarship के लिए apply कर सकते हो इस scholarship म आप लोग को अलग-अलग traveling grants offer किया जाते हैं जो भी travel freak persons है उनके लिए scholarship बहुत अच्छी है Google के time to time अलग-अलग countries में conferences होते रहते हैं जहां पर networking mentorship का बहुत अच्छी opportunity बच्चों को मिलती है तो यह scholarship आप लोग को एक amount provide किया जाता है इस scholarship के stipend की बात करें तो करीब USD 1000 से ले आपकी air tickets हो गई, hotel arrangements हो गई, google के conference को attend करने के सारी costing आपकी इस amount में include किया जाती है तो यह scholarship भी उन बच्चों के लिए बहुत अच्छी है जो नई skills सिखना चाहते हैं, networking opportunities बढ़ाना चाहते हैं, अलग-अलग mentorship लेना चाहते हैं उन बच्चों को इस scholarship के लिए जरूब apply करना चाहते हैं, अगर हम लोग scholarship की बात करें तो आप लोग full time student होने चाहते हैं, किसी भी इंडिया की university में आप लोग पढ़ रहे हो, कोई भी degree आप लोग कर रहे हो, any degree student apply कर सकता है scholarship के लिए, या चाहे आप girl हो, boy हो, कोई भी apply कर सकता है scholarship के लिए, तो यह कुछ basic सी detail है scholarship के इस application form को आप लोग को fill करना है, अपने हिसाप से सारी detail आड़ करनी है, अगर आपको कोई भी issue आता है, comment box में आप लोग मुझे पूछ सकते हो, advisor को आप लोग skip भी कर सकते हो, जो यह star sign है, इस पे ही आप लोग कोई detail आड़ करनी होगे, और next पे click करके आप लोग submit कर description box में मिल जाएगा, कल ही हम लोग ने google के दो नए courses भी बताये तो, जो कि आप लोग free of course कर सकते हो, जो कि google ने launch की है, इस video में गाईज बस इतना ही, thank you for watching,